तू रख यकीन बस अपने इरादों पर, तेरी हार तेरे हौसले से बड़ी नहीं होगी। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे हम 9 दिसंबर के Current Affairs पे और आज के वीडियो में टोटल हम 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs चर्चा करेंगे और साथ में इनसे जुड़े जितने भी स्पेशल फैक्ट हैं उन पर पूरे डिटेल में चर्चा करेंगे। और देखिए, इस वीडियो क्लास में आपका एक टेस्ट भी जाएगा, तो इस टेस्ट को जरूर दीजिएगा और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और हमारे टेलीग्राम चैनल पर, दोनों जगहों पर आपको इस वीडियो के PDF की लिंक मिल जाएगी। और देखिए, अगर आप इस चैनल से डेली Current Affairs और जीएस का ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के करंट प्रश्न को। देखिए, आज के Current Affairs का पहला प्रश्न है कि हाल ही में पीएम मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उत्तर प्रदेश में किस मेट्रो रेल परियोजना का शिलान्यास किया? तो देखिए, अभी हाल ही में आगरा मेट्रो रेल परियोजना का शिलान्यास पीएम मोदी के द्वारा किया गया। और देखिए, इससे पहले गोरखपुर, वाराणसी और कानपुर में भी मेट्रो रेल परियोजनाएं चलाने के लिए बहुत सारी सरकारों ने जो है अपना एक स्टेटमेंट दिया था, लेकिन अभी तक वहां पे हो नहीं पाया है। देखिए, सर्वे तो हो चुका है, गोरखपुर में भी हो चुका है, मैंने खुद पिलर देखा है, और वाराणसी में भी चल रहा है सर्वे, कानपुर में भी सर्वे चल रहा है, कैसे कैसे मेट्रो रेल परियोजना जो है वहाँ पर चलाई जाएंगी। तो जो आपका आगरा मेट्रो रेल परियोजना है, इसको स्टार्ट करने के लिए इसके निर्माण कार्य को शुरू कर दिया गया है। देखिए, इसकी कुल लंबाई उनतीस दशमलव चार किलोमीटर होगी और जो आपका ये आगरा मेट्रो रेल परियोजना होगा इसमें दो मार्गों का निर्माण शामिल है। और ये मार्ग जो है ये आपका ताजमहल, आगरा का किला, सिकंदरा जैसे प्रमुख पर्यटक स्थलों से जो है होकर गुजरेंगे। और इस परियोजना की अनुमानित लागत होगी कुल आठ हज़ार तीन सौ उन्यासी दशमलव छः दो करोड़ रुपए और इसे पाँच साल में पूरा किया जाएगा। जो आपका आगरा मेट्रो रेल परियोजना है, इसके पहले चरण को दिसंबर 2022 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है, क्योंकि देखिए 2022 में चुनाव भी है और इसीलिए टारगेट 2022 तक रखा गया है कि भाई चुनाव तक हम किसी न किसी अच्छे कार्य को करें ताकि हमारा वोट बैंक बढ़े। तो ये सारी सरकारें करती हैं, ये स्वाभाविक है, मैं किसी पार्टी का समर्थक नहीं हूँ। बस ये कि कोई सरकार अगर अच्छा काम करती है, चाहे उड़ीसा की हो, चाहे उत्तर प्रदेश की हो, चाहे पश्चिम बंगाल की हो, तो देखिए उसको हमें मतलब बताना आपको जो है ज़रूरी रहता है, क्योंकि वो एग्ज़ाम में पूछा जाता है। तो हमारा फोकस केवल एग्ज़ाम तक होता है। तो अभी जितने लोगों का यूपी पीएससी, यूपी से रिलेटेड कोई भी एग्ज़ाम हो या फिर किसी अन्य राज्य से अगर आप आएँ जो कि यूपी से सटा हुआ राज्य है, तो आप इस आगरा मेट्रो रेल परियोजना के बारे में जितनी भी डिटेल मैंने बताई हैं ये सारी चीज़ें नोट कर लीजिएगा, ये एग्जाम में पूछी जाएंगी। देखिए, उत्तर प्रदेश के बारे में हम बता बात कर लेते हैं। देखिए, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है और लखनऊ जो है आपका गोमती नदी के किनारे स्थित है। और देखिए, उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ। और यहाँ पे आपको एक मैप दिख रहा है, इंडिया का मैप है, और इसमें उत्तर प्रदेश का मैप जो है आपको कुछ इस स्थान पे ग्रीन कलर का पार्ट दिख रहा है, जो इसको थोड़ा सा हम जूम करेंगे। देखिए, उत्तर प्रदेश जो है ये आपका उत्तर में नेपाल के साथ अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं बनाता है और इसकी सीमाएं देखिए ये उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, दिल्ली, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार के साथ में लगती हैं, तो इसको नोट कर लीजिएगा।
और दूसरा प्रश्न है कि कौन सा देश वर्ष 2021 के एशिया कप क्रिकेट की मेजबानी करेगा? तो देखिए ये देश आपका श्रीलंका है, ये जो है वर्ष 2021 के एशिया कप क्रिकेट की मेजबानी करेगा। देखिए श्रीलंका जो ये जून 2021 में होने वाले एशिया कप की मेजबानी करेगा, जबकि पाकिस्तान जो है, देखिए एक खास बात थी, इस साल पाकिस्तान में 2020 में जो है एशिया कप क्रिकेट की मेज़बानी होने वाली थी, यानी कि आयोजन होने वाला था, लेकिन ये कोरोना के कारण कैंसिल कर दिया गया है। तो पाकिस्तान को कहा गया कि बाबू तुम जो है परेशान मत हो और रोना मत, हम तुम्हें 2022 में अवसर दे रहे हैं, अब 2020 में नहीं तो 2022 में तुम आयोजन कर लेना एशिया कप क्रिकेट का। तो जो आपका इस साल का कैंसिल हुआ है एशिया कप क्रिकेट, ये 2022 में पाकिस्तान में जो है आयोजित होगा, लेकिन अगले साल 2021 में श्रीलंका जो है ये एशिया कप क्रिकेट की मेज़बानी करेगा। इसको नोट कर लीजिएगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है आज का। तीसरा कि हाल ही में किस राज्य के कीवी को जैविक प्रमाण पत्र यानी कि ऑर्गेनिक सर्टिफिकेट दिया गया है? तो देखिए अभी हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के कीवी को, देखिए कीवी एक फ्रूट होता है, आपने देखा होगा, ये डेंगू वगैरह में काफ़ी लाभप्रद होता है। आप वैसे भी अपने इम्यून सिस्टम को बढ़ाने के लिए इसका जो है सेवन कर सकते हैं हफ्ते में 2-3 बार। तो कीवी को जो आपका अरुणाचल प्रदेश का ये कीवी फ्रूट है, इसको जो है जैविक प्रमाण पत्र यानी कि ऑर्गेनिक सर्टिफिकेट हाल ही में दिया गया है। और ये जो है प्रमाण पत्र जो आपका ये ऑर्गेनिक सर्टिफिकेट है, ठीक है, ये जो है पूर्वोत्तर क्षेत्र के लिए mission organic value chain development योजना के तहत दिया गया है किसको, इस कीवी फ्रूट को अरुणाचल प्रदेश के। और किसी भी फ्रूट को जो है जैविक प्रमाण पत्र कब दिया जाता है? देखिए किसी भी फल या फिर सब्जी को जैविक प्रमाण पत्र तब दिया जाता है जब उसे उगाने के लिए किसी भी स्तर पर किसी भी प्रकार के जैवनाशक या फिर केमिकल का प्रयोग ना किया जाए, यानी कि ऑर्गेनिक तरीके से इसको जो है उगाया जाए, जैविक खाद वगैरह का प्रयोग करके। और चौथा प्रश्न है कि किस लेखक को उनके उपन्यास the city and the sea के लिए तीसरा रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार दिया गया? तो देखिए जो तीसरा जो आपका रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार है ये राज कमल झा को दिया गया है। इनकी फोटो आपको यहाँ पे दिख रही है। देखिए जो आपके झा जी हैं यानी कि राज कमल झा जी हैं, इनकी जो पुस्तक है जिसका नाम है the city and the sea, ये दिसंबर 2012 के निर्भया बलात्कार और हत्या के मामले पर आधारित है। और इसको जो है अमिताभ घोष के गन आइलैंड, निर्मला गोविंदराजन के तब्बू एंड रंजीत होसकोट्स जोन वेल सही जो है टोटल 10 शॉर्टलिस्ट पुस्तकों में से चुना गया है। यानी कि इसमें भीड़ बहुत ज़्यादा थी, लेकिन जो चुनी गई पुस्तक है इसका नाम है the city and the sea और इसको लिखा है राजकमल झा ने। और राजकमल झा को इसी पुस्तक के लिए जो है यानी कि इसी उपन्यास के लिए जो है जो आपका रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार है तीसरा वाला, ठीक है, क्रम से ये दिया गया है। और इस पुरस्कार के बारे में थोड़ा सा और हम जान लेते हैं, इसके अन्य विजेताओं के बारे में जान लेते हैं। देखिए जो आपका ये रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार है तो इसमें सोशल अचीवमेंट 2020 का जो आपका पुरस्कार है, ठीक है, ये ओमान के दिवंगत सुल्तान और द पीपुल ऑफ ओमान महामहिम सुल्तान कबूस बिन सईद अल सैद को प्रदान किया गया है।
और एक भारतीय कोरियोग्राफर हैं संदीप सोपरकर, इन्होंने एक पहल स्टार्ट की थी जिसका नाम था डांस फॉर अ काज, ठीक है। इसके माध्यम से ये समाज की बेहतरी के लिए काम कर रहे थे और इनको भी जो है रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार दिया गया है। आप सोच रहे होंगे यहाँ पे साहित्य की बात हो रही है तो संदीप सोपरकर जो कि कोरियोग्राफर, इनको ये पुरस्कार क्यों दिया गया, तो मैं आपको बताता हूँ डिटेल में। देखिए जो आपका रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार है, इसकी स्थापना 2018 में अमेरिका के प्रकाशक बुंडालो के द्वारा विश्व शांति, साहित्य, कला, शिक्षा और मानव अधिकारों के लिए एक मंच के रूप में जो है की गई थी। देखिए पिछले साल यानी कि 2019 की बात करें, 2019 में एक ब्रिटिश भारतीय उपन्यासकार थे जिनका नाम था राणा दास गुप्ता, इनको इस रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया था, ठीक है। तो 20 के बारे में मैंने बता दिया, 19 के बारे में मैंने आपको रिफ्रेश कर दिया है। देखिए जो आपका रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार है, ये जो है सोशल अचीवमेंट पुरस्कार के साथ साथ मानवाधिकारों और विश्व शांति की दिशा में काम करने के लिए दिया जाता है, तो इसीलिए संदीप सोपरकर को जो है ये पुरस्कार दिया गया, ठीक है। आपका डाउट क्लियर हो गया। यहाँ पे जितने डाटा आपको दिख रहे हैं ये बहुत ही यूनिक है, किताब में तो बहुत कम मिलेंगे, इसको मैंने बहुत मुश्किल से ढूंढा है आपके लिए, इसको आराम से नोट कर लीजिएगा, यहाँ से कुछ पॉइंट्स एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में मधुकर गंगाधर का निधन हो गया, ये कौन थे? तो देखिए मधुकर गंगाधर जो है ये प्रख्यात हिंदी लेखक थे, अभी हाल ही में इनका निधन हो गया है और इनके बारे में आपको डिटेल बताऊंगा, बहुत ही पॉपुलर पर्सनालिटी थे ये। देखिए ये जो है प्रख्यात हिंदी लेखक थे, कौन? मधुकर गंगाधर। और ये जो है ऑल इंडिया रेडियो में उनतालीस वर्षों तक जो है सेवा दी थी इन्होंने, और उनतालीस वर्षों तक ऑल इंडिया रेडियो में काम करने के बाद ये दिल्ली में सेटल हो गए और एक स्वतंत्र लेखक बन गए। और लिखा क्या गया इन्होंने, देखिए इनके कुछ प्रमुख लेख हैं, मोतियों वाले हाथ, हिरन की आंखें, और ये जो है नई कहानी अभियान के प्रमुख कहानीकार भी थे। और ये जो है पटना आकाशवाणी में रेणु जी के सहयोगी थे। देखिए रेणु जी के बारे में आपने देखा होगा, ऑल इंडिया रेडियो अगर आपने सुना होगा तो आप इनका नाम जानते होंगे, इनकी आवाज़ काफ़ी प्यारी है। इनके ये सहयोगी थे, कई सारे प्रोग्राम दोनों साथ में करते थे। और साथ ही ये जो है इलाहाबाद में ऑल इंडिया रेडियो के निदेशक और दिल्ली आकाशवाणी में ये उप महानिदेशक थे। कौन? मधुकर गंगाधर जी। और देखिए ऑल इंडिया रेडियो के बारे में जान लेते हैं। देखिए ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना भारत सरकार ने 1930 में की थी। देखिए उस समय अंग्रेजों का शासन था और इसका मोटो था बहुजन हिताय बहुजन सुखाय, और इसकी ओनर है वर्तमान में प्रसार भारती डीडी नेशनल, ठीक है। छठा प्रश्न है कि राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस पुरस्कार 2020 किसे दिया गया? तो देखिए जो आपका राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस पुरस्कार 2020 है, ये दिया गया है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद को। और ये पुरस्कार खाद्य और कृषि संगठन यानी कि एफ ए ओ के द्वारा जो है प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। और जो आपका ये राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस पुरस्कार 2020 है, ये पुरस्कार आई सी ए आर को यानी कि Indian Council of Agriculture Research यानी कि भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद को जो है विश्व मृदा दिवस के अवसर पर 5 दिसंबर को प्रदान किया गया था।
और आईसीएआर इंडिया को आधिकारिक तौर पर यह पुरस्कार जनवरी 2021 में बैंकॉक में एक कार्यक्रम के दौरान थाईलैंड की रॉयल हाइनेस प्रिंसेस महाचक्री सिकिर सिकिनधोर्न द्वारा प्रदान किया जाएगा। तो ये डिटेल्स याद रखिएगा। और आईसीआर को ये पुरस्कार क्यों दिया जाएगा? देखिए जो आपका आईसीएआर यानी कि Indian Council of Agriculture Research है, इसको जो है 2019 में विश्व मृदा दिवस समारोह में स्वास्थ्य, स्वस्थ मृदा के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए अपनी प्रतिबद्धता के लिए इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और जो आपका Indian Council of Agriculture Research है, देखिए इसने जो है stop soil erosion save our future यानी कि मिट्टी के कटाव को रोको हमारा भविष्य बचाओ के तहत मिट्टी के कटाव की समस्या को संबोधित किया था कब? 2019 में। और देखिए जो आपका ये कार्यक्रम था stop soil erosion save our future, ठीक है, इस कार्यक्रम का जो आयोजन है ये भोपाल स्थित भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान के द्वारा किया गया था। तो आईसीआर को ये सम्मान क्यों दिया गया मैंने आपको बता दिया। और इस पुरस्कार के बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। और अब इस पुरस्कार की बात करते हैं। देखिए जो आपका राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस पुरस्कार है, इसकी शुरुआत साल 2018 में विश्व मृदा दिवस समारोह का आयोजन करके मृदा के बारे में जागरूकता बढ़ाने वाले सफल प्रभावशाली व्यक्तियों या फिर संस्थानों को सम्मानित करने के लिए की गई थी। और ये पुरस्कार थाईलैंड के द्वारा प्रायोजित है। और देखिए जो आपका फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है यानी कि एफ ए ओ है, इसका मुख्यालय आपका है इटली के रोम में। इसके हेड हैं क्यू डोंगियो और इसकी स्थापना 16 अक्टूबर 1945 को हुई थी। और जो आपका Indian Council of Agriculture Research है, इसकी स्थापना 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को हुई थी। प्रेसिडेंट इसके हैं नरेंद्र सिंह तोमर और इसके डायरेक्टर हैं त्रिलोचन महापात्रा। सातवां प्रश्न की हाल ही में केंद्र सरकार ने किसके लिए त्रैमासिक रिटर्न फाइलिंग और मासिक भुगतान कर योजना यानी कि quarterly return filing and monthly payment of taxes की शुरुआत की? तो देखिए केंद्र सरकार ने हाल ही में जीएसटी टैक्स पेयर्स के लिए जो है त्रैमासिक रिटर्न फाइलिंग और मासिक भुगतान कर योजना स्टार्ट की है। देखिए केंद्र सरकार ने जीएसटी प्रणाली के अंतर्गत आने वाले जितने भी छोटे करदाता हैं यानी कि छोटे टैक्स पेयर्स हैं, इनके लिए जो है इस योजना को जिसका नाम है त्रैमासिक रिटर्न फाइलिंग और मासिक भुगतान कर योजना को स्टार्ट किया है। और इस योजना के अंतर्गत जो करदाता होंगे ये 1 जनवरी 2021 से हर महीने जीएसटी का भुगतान चालान के माध्यम से कर सकते हैं। आठवां की हाल ही में किस निजी क्षेत्र के बैंक ने सभी बैंक के ग्राहकों को भुगतान और बैंकिंग सेवाएँ प्रदान करने के लिए आई मोबाइल पे नाम के अपने मोबाइल भुगतान ऐप का नया वर्जन लॉन्च किया है? तो देखिए अभी हाल ही में जो आपका आईसीआईसीआई बैंक है, ठीक है, तो आईसीआईसीआई में देखिए एक प्राइवेट सेक्टर का बैंक है और इसने भी हाल ही में जितने अन्य बैंक हैं, चाहे कोई भी बैंक हो, सरकारी हो या फिर प्राइवेट हो, ठीक है, तो सभी बैंक के कस्टमर्स को भुगतान और बैंकिंग सेवाएँ प्रदान करने के लिए आई मोबाइल पे नाम का अपना एक मोबाइल भुगतान ऐप का नया वर्जन लॉन्च किया है। और इस ऐप का जो नया वर्जन है ये इंटर ऑपरेटेबल है, यानी कि ये जो है उन सभी ग्राहकों को भी भुगतान और अन्य बैंकिंग सेवाओं में सक्षम बनाएगा जो आईसीआईसीआई बैंक के खाता धारक नहीं है।
और नौवां प्रश्न है कि किस कंपनी ने भारत में पहली बार real estate investment trust mutual fund के लिए विभिन्न प्रकार के इंटरनेशनल फंड लॉन्च किए हैं? तो देखिए ये विभिन्न फंड लॉन्च किया गया है Kotak Mahindra asset management company के द्वारा। देखिए जो आपका Kotak international R E I T fund of funds है, ये एक ओपन एडेड म्यूचुअल फंड है और इस म्यूचुअल फंड स्कीम में एक विविधतापूर्ण निवेश पोर्टफोलियो होगा जिसमें सूचीबद्ध रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट शामिल होंगे जो आवासीय कार्यालय, डेटा सेंटर, वेयर हाउसिंग, खुदरा और आतिथ्य जैसे रियल एस्टेट परियोजनाओं में निवेश करेंगे। और देखिए जो आपकी कंपनी है Kotak Mahindra asset management company, तो देखिए ये कंपनी जो है इसके एमडी हैं नीलेश शाह और इसका मुख्यालय आपका महाराष्ट्र के मुंबई में स्थित है। दसवां प्रश्न कि हाल ही में किस बेंगलुरु स्थित स्पेस टेक्नोलॉजी स्टार्टअप ने भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के साथ में एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है, जिसके तहत ये जो है वर्ष 2021 की शुरुआत में इसरो के पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यानी कि पीएसएलवी रॉकेट से अपना पहला रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट लॉन्च करेगा। तो देखिए ये स्टार्टअप आपका है पिक्सल, ठीक है। देखिए जो आपका पिक्सल है जो कि बेंगलुरु स्थित एक स्पेस टेक्नोलॉजी स्टार्टअप है, इसका लक्ष्य है 2023 के मध्य तक 30 पृथ्वी अवलोकन सूक्ष्म उपग्रहों के एक तारामंडल को सूर्य तुल्यकालिक कक्षा में स्थापित करना। तो इसको याद रखिएगा। देखिए सूर्य तुल्यकालिक मतलब हो गया सन सिंक्रोनस कक्षा, ठीक है, यानी कि सूर्य के चारों तरफ। देखिए इन उपग्रहों का काम क्या होगा, देखिए इन उपग्रहों के जरिए मिलने वाला जो डाटा होगा ये विभिन्न क्षेत्रों में मदद करेगा, जिसमें कृषि से लेकर शहरी निगरानी जैसे वायु और जल प्रदूषण स्तर, वन जैव विविधता और स्वस्थ तटीय और समुद्री स्वास्थ्य जैसे शहरी प्रदेश में परिवर्तन जैसे क्षेत्र शामिल हैं। तो ये डिटेल शेयर किएगा, फिर से सुनिए। अभी हाल ही में बेंगलुरु स्थित एक स्पेस टेक्नोलॉजी स्टार्टअप जिसका नाम पिक्सल है, इसने जो है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है, जिसके तहत ये जो है वर्ष 2021 की शुरुआत में इसरो के पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल से अपना पहला रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट लॉन्च करेगा। तो अगले साल देखिए हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, देखते हैं क्योंकि ये साल समाप्त होने वाला है, अगले साल क्या क्या होता है। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs. और आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दूँ, देखिए जो आपका दिसंबर महीने का वीकली Current Affairs का पहले सप्ताह का वीडियो है ये अपलोड हो चुका है और ये कल मैंने शाम को अपलोड किया था, तो उसको आप देख लीजिएगा, PDF वगैरह भी वहाँ पे मिल जाएगी आपको। तो अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा आज के सभी क्वेश्चन अपडेट भी। देखिए बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आ, ये जितने भी क्वेश्चन अपडेट हैं इसका आंसर शुरू में बता दिया कीजिए। देखिए उससे जो है थोड़ा सा एक दो मिनट का जो टाइम है वो वीडियो का बढ़ जाता था। तो मैं सोच रहा हूँ कि देखिए आप आज के Current Affairs मतलब आज के क्वेश्चन अपडेट में मैं जितने प्रश्न पूछ रहा हूँ इसको तो आप रिवाइज कर सकते हैं पिछले दिन का Current Affairs सेशन देखे। देखिए रिवीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट था, आप पढ़ते जाइए पढ़ते जाइए, रिवीजन मत कीजिए तो वो किसी काम का नहीं है। अगर आप किसी चीज़ को आज पढ़ रहे हैं, एक हफ्ते बाद उसको रिवाइज कर ले रहे हैं तो वो ज़िंदगी भर आपको याद रहता है। तो रिवीजन मस्ट है, रिवीजन करते रहा कीजिए पुराने वीडियोज़ को देख देख के। देखिए पहला प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में किस देश के ऑलराउंडर क्रिकेटर कोरी एंडरसन ने रिटायरमेंट की घोषणा की, बताइए।
देखिए, क्रिकेट से रिलेटेड जितने प्रश्न होते हैं, अनुसंधान और सम्मेलन से जुड़े प्रश्न, तो ये सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं और इनको जो है आप तुरंत रिवाइज कर डाला कीजिए और नोट कर लिया कीजिए, क्योंकि एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं। दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस जाने माने बंगाली अभिनेता का निधन हो गया, बताइए। तीसरा है कि किस स्थिति से भारतीय रिजर्व बैंक ने रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट प्रणाली को यानी कि आरटीजीएस प्रणाली को साल के सभी दिनों 24 घंटे किए जाने की घोषणा की, बताइए। चौथा कि चांद पर झंडा फहराने वाला दुनिया का दूसरा देश कौन बना, बताइए। पांचवा कि फाइबर ऑप्टिक्स का जनक कहे जाने वाले किस भौतिक विज्ञानी का हाल ही में निधन हो गया, बताइए। तो इसी के साथ आज का Current Affairs समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे। कल के अनुसार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, जो नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you and have a nice day.